सांसद आजम खां के हमसफर रिसोर्ट पर पहुँची आरडीए टीम की पैमाइश। वहीं जनपद रामपुर में ग्रीन बेल्ट और सड़क की जमीन को कब्जा कर बनाए गए सपा सांसद आजम खां के हमसफर रिसोर्ट को ध्वस्त करने की कवायद शुरू कर दी गई है। वहीं आरडीए और राजस्व विभाग की टीम ने मौके पर पहुंचकर कई घंटे तक नापतोल की। जल्द ही ध्वस्तीकरण की कार्यवाही किए जाने की बात कही। रामपुर विकास प्राधिकरण ने कुछ समय पहले सपा सांसद आजम खां की जेल में बंद बंद पत्नी डॉक्टर तंजीम फातिमा और बेटे अब्दुल्ला आजम को सीतापुर जेल में नोटिस भेजकर हमसफर रिसोर्ट के नक्शे को अस्वीकृत करने के साथ ही मानचित्र के नियम कायदों का उल्लंघन करने का आरोप लगाया है। आरडीए ने जिला पंचायत द्वारा 2014 में जारी किए गए होटल के मानचित्र को अधिकार क्षेत्र से बाहर जाकर जारी करने का हवाला देते हुए और रिसोर्ट को ध्वस्त करने के आदेश जारी किए हैं। वहीं आरडीए की ओर से इस संबंध में सपा सांसद आजम खां की पत्नी डॉक्टर तंजीम फातिमा और बेटे अब्दुल्ला आजम खां को सीतापुर जेल में नोटिस भेजा। इस आदेश के बाद आरडीए और राजस्व विभाग की टीम हमसफर रिसोर्ट पहुँची। टीम ने यहां कई घंटे तक नापतोल की। आरडीए के अवर अभियंता अयोध्या प्रसाद ने बताया कि मौके पर नापतोल की गई। दो कर्मी पॉजिटिव मिलने पर सील रहा कोर्ट परिसर, कराया गया सैनिटाइजेशन। वहीं जनपद रामपुर में कोर्ट में तैनात दो कर्मियों के एंटीजन टेस्ट में कोरोना पॉजिटिव पाए जाने के बाद कोर्ट परिसर को भी बंद कर दिया गया। मंगलवार को जिन मुकदमों में सुनवाई होना थी, उनकी तारीखें अब आगे बढ़ा दी गई हैं। इस दौरान फरियादी घर वापस लौट गए। कोर्ट परिसर में एंटीजन टेस्ट कराया गया, जिसमें दो कर्मचारी कोरोना पॉजिटिव पाए गए थे। इस पर जनपद न्यायाधीश अलका श्रीवास्तव ने आदेश जारी करते हुए कोर्ट परिसर को 24 घंटे के लिए सील करने के आदेश दिए हैं। इसके बाद कोर्ट परिसर को बंद कराया गया। साथ ही इस मामले में उन्होंने प्रशासन से कोर्ट परिसर का सैनिटाइजेशन कराने के आदेश भी दिए। वहीं आदेश के अनुसार मंगलवार को जिन मुकदमों में तारीखें होनी थी, अब उन मुकदमों में 11 सितंबर को सुनवाई होगी। इसके साथ ही प्रशासन के साथ होने वाली मीटिंग को भी स्थगित कर दिया गया है। कोर्ट परिसर मंगल को भी सैनिटाइजेशन के लिए सील रहा। इस दौरान फरियादी पहुँचे, लेकिन उन्हें वापस लौटना पड़ा। चेकिंग करने गए बिजली कर्मचारियों से मारपीट, विरोध में क्षेत्र की बिजली आपूर्ति ठप की। वहीं जनपद रामपुर में बिजली चेकिंग का विरोध जारी है। बिजली चेकिंग करने गए कर्मचारी से कुछ लोगों ने मारपीट की, उनके मोबाइल फोन भी छीन लिए। घटना से नाराज बिजली कर्मचारियों ने क्षेत्र की सप्लाई ठप कर दी। वहीं मामला शाहबाद गेट का है। यहाँ बिजली घर क्षेत्र के बरेली गेट फीडर 91 फीसदी लाइन लॉस में चल रहा था। ऐसे में सरकार की ओर से इन फीडरों पर किसी भी कीमत पर 15 से 20 प्रतिशत तक लाइन लॉस लाना है। लिहाजा विभाग की ओर से ताबड़तोड़ छापेमारी की जा रही है। इसी के तहत शाहबाद गेट बिजली घर की टीम मोहल्ला बारादरी महमूद खां पहुँच गई। इस बीच मोहल्ले के लोगों ने चेकिंग का विरोध किया। बिजली कर्मियों और मोहल्ले के लोगों में नोकझोंक हो गई। मामला इतना बढ़ गया कि दोनों पक्षों में मारपीट होने लगी।
वहीं मोहल्ले के लोगों ने संविदा कर्मी नदीम और टीजी टू दीपक कुमार को एक मकान में बंद कर दिया, उनके मोबाइल फोन भी छीन लिए। मामले की जानकारी पुलिस को हुई, जिसके बाद तमाम पुलिसकर्मी मौके पर पहुँच गए। यहाँ पुलिसकर्मियों ने दोनों कर्मियों को बचाया और वहाँ से निकाला। इसके बाद कर्मचारियों ने कई नामजद सहित पंद्रह दस पंद्रह अज्ञात के खिलाफ सरकारी कार्य में बाधा डालने, मारपीट करने, मोबाइल छीनने, गाली गलौज करने के आरोप में कोतवाली थाने में तहरीर दी है। वहीं कोतवाली इंस्पेक्टर रविंद्र प्रताप सिंह ने बताया कि मामले की जानकारी आई है, दोनों पक्षों को बुलाकर विस्तार से जानकारी ली जा रही है। इसके बाद नियम अनुसार कार्यवाही की जाएगी। कांग्रेस कार्यालय पर पूर्व राष्ट्रपति एवं भारत रत्न प्रणब मुखर्जी के निधन पर शोक सभा का आयोजन किया गया। वहीं जनपद रामपुर में कांग्रेस कार्यालय पर दो मिनट का मौन रखकर उनको शत शत नमन किया एवं भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित की। वहीं इस अवसर पर जिला अध्यक्ष धर्मेंद्र देव गुप्ता ने कहा, भारतीय लोकतंत्र एवं कांग्रेस पार्टी की अपूर्णीय क्षति है। ईश्वर दिवंगत आत्मा की शांति एवं शोकाकुल परिजनों को दुख की इस घड़ी में शक्ति प्रदान करे। वहीं प्रणब मुखर्जी के रूप में कांग्रेस पार्टी ने ऐसी शख्सियत खोई है जिसकी पूर्ति भविष्य में नहीं हो सकती। प्रणब मुखर्जी ने भारतीय संविधान के विभिन्न पदों पर रहकर जनता की हमेशा सेवा की है। उन्होंने अपने संपूर्ण जीवन कांग्रेस को त्याग दिया। वहीं पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के कार्यकाल में प्रणब मुखर्जी की कांग्रेस में एंट्री हुई थी। दरअसल साल उन्नीस सौ उनहत्तर में जब प्रणब मुखर्जी कांग्रेस का हिस्सा नहीं थे, तब कांग्रेस के खिलाफ चुनाव लड़ रहे वी के कृष्ण मेनन के चुनाव का उन्होंने सफल प्रबंध किया था, जिसके बाद इंदिरा गांधी ने प्रणब मुखर्जी प्रतिभा को पहचानते हुए उन्हें कांग्रेस में शामिल कर लिया था और जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर में राज्यसभा भेजा था। इसके बाद प्रणब मुखर्जी 1975, उन्नीस सौ इक्यासी, उन्नीस सौ तिरानवे और उन्नीस सौ निन्यानवे में भी राज्यसभा के सदस्य चुने गए। बेहतर सुविधा के साथ टैक्स भी लगाए निकाय। वहीं जनपद रामपुर में नोडल अधिकारी एल वेंकटेश्वरलू ने कहा कि निकाय अपने क्षेत्रों के लोगों को बेहतर सुविधा उपलब्ध कराई जाए, साथ ही टैक्स भी लगाया जाए। उन्होंने ग्रामीण इलाकों में कोरोना की रोकथाम को सैंपलिंग बढ़ाने और लोगों को जागरूक करने पर भी जोर दिया। विकास भवन सभागार में जनपद के जिला पंचायत अध्यक्ष एवं ब्लॉक प्रमुखों व नगर पालिका व नगर पंचायतों के चेयरमैन के साथ ही स्थानीय निकायों व विकास से जुड़े अधिकारियों के साथ बैठक करके जनपद में कोविड 19 के दृष्टिगत संक्रमण की रोकथाम की व्यवस्था एवं स्वच्छ पेयजल व स्वच्छता सहित विभिन्न बिंदुओं पर विस्तार पूर्वक समीक्षा की। उन्होंने सभी ब्लॉक प्रमुख एवं स्थानीय निकायों के चेयरमैन की समस्याओं को गंभीरतापूर्वक सुना तथा प्रभारी अधिकारी स्थानीय निकाय सहित सभी अधिशासी अधिकारी एवं अन्य संबंधित अधिकारियों को ग्रामीण विकास के साथ ही स्थानीय निकायों की समस्याओं को प्राथमिकता से निस्तारित करने के लिए निर्देशित किया।